हलो दोस्तो आप सभी का स्वागत है में नुमारवडी रसोई में और आप सभी के लिए आज में इतनी जबर्दस्त मिठाई की रेसिपी लेके यह उनली 10 मिनट में बनके तैयार हो जाएगी एकदम दानेदार जूसी रसीली कोई कई नहीं सकता कि यह आपने उनली 10 मिनट में बना के तैयार की है बहुत ही कम खर्चे में वो भी बिना गेज जलाए आदे कप दूद और आदे कप मलाई से यह मिठाई तैयार कर लेंगे दोस्तो और दोस्तो आप जब भी यह मिठाई बना के किसी को खिलाओगे तो यकीन ही नहीं करेंगे कि आपने बिना गेज जलाए केवल आदे कब दूद में बनाकर तैयार कर ले इतनी जबर्दस्त मिठाई है दोस्तों तो उसके लिए दोस्तों आप रेसिपी को पूरा जरूर देखे और रेसिपी देखने के बाद अगर आप सभी को पसंद आती है तो अपनी दोस्त पेमेली के साथ इसे जरूर शेयर करे और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन का बटन जरूर दबा दे ताकि आने वाली नहीं रेसिपी सबसे पहले आप तक पहुंचे तो प्लीज दोस्तों सपोर्ट जरूर किया करें आपके सपोर्ट करने से मुझे बहुत ही मोडिवेशन मिलता है नहीं रेसिपी लाने दोनों को मिक्स में ही पीस के पाउडर बना लेंगे और एक बड़े ब ticket के अंदर डा लेंगे तो चीनी और इलाइची का मैंने पाउडर बनाके इसके अंदर डाल लिया बाउन के अундler अब यह एक कतौरी मेने लिये मिल्क पाउडर तो आप सब चीजों को नापकर लीज़ अच्छे से तो आपकी भी जबर्दस टेस्टी सी यह दानेदार कलाकन बनके तैयार हो जाएगा तो चीनी और मिल्क पाउडर को हम अच्छे से चम्मस से मिक्स कर लेंगे और यह मैंने लिए आदा कप ताजा दूद वाली मलाई अगर यह आपके पास थोड़ी जादा हो तो जादा भी ले सकते हो तो फिर आपको दूद डालने की जुरत नहीं पड़ेगी तो इसमें मैंने आदा कप दूद भी रख लिया है थोड़ा-थोड़ा करके डालते जाएंगे और अच्छे से मिक्स कर लेंगे इसे और इसमें ड प्राउन पाट है इसको हम हटा देंगे अच्छे से पूरे ब्राउन पाट को हटा देंगे इससे हमारा कलाकन बहुत ही दानीदार बनेगा और इससे डालने से इसके अंदर बिल्कुल भी ब्रेड का फ्लेवर नहीं आएगा दोस्तों एक बार आप जरूर बनाईए तो यह देखिए मैंने छे ब्रेड के टुकडे करके पीस के पाउडर बना लिया है मिक्सी जार में और यह हमने पाउडर बना के तयार कर लिया है और इधर यह हमारा में पाउडर का जो बेटर हमने बनाया था वो है इसी के अंदर इस पाउडर को डालेंगे अच्छे से मिक्स करे तो दोस्तों अगर आपका यहां पे थोड़ा ड्राय रहे तो एक चमस दू दिया एक चमस मलाई की ओर डाल सकते हो लेकिन हमारा जो हमने परफेक्ट रैसु लिया था उससे फरफेक्ट बन के तयार हुआ है और आप चाहे तो इसे इसी तरीके से उपर से ड्राइफ रूट ड ज़रूर लगाएंगे दोस्तों नहीं तो हमारी यह मिठाई निकलेगी नहीं बाद में तो बैटर पेपर को थोड़ा सा घी से ग्रिस कर दिया है मैंने और यह हमारा बैटर जो दानेदार बैटर बना है कलाकन का वह इसके अधर डाल देंगे ताकि इसे पिसेस में काट सके तो यह दिखने में बहुत ही अच्छा लगेगा और जितना दिखने में अच्छा लगेगा खाना में उससे ज्यादा टेस्ट यह तो आप देख सकते हो दोस्तों कितना दानेदार बना इस तरीके से आप चाहे तो इसे इसी तरीके से भी सर्फ कर सकते हो तो दोस्तों हमारे जो बजार के अंदर ये कलाकन मिलता है वो इसी तरीके का होता है और इसी तरीके से मिलता है खुला तो आप चाहे तो पिसे करके खाईए या ऐसे यह भी इसे सर्फ कट सकते हैं उपर से ड्राइफ रूटस डाल के तो दोस्तो आपने कभी देखा हो तो देखा होगा इतना ही दानेदार ऐसा ही होता है कलाकन भी बोलते हैं मिस्री माव भी बोलते हैं तो इसे सेट होने के लिए हम रख देंगे इस पर थोड़ी सी गुलाब की पतियां ड्राइफ रूट्स डाल देंगे तो यह मैं यहां पर पिस्ता डाल रही हो पिस्ता से बहुत ही अच्छा लुक आत है इसके उपर तो दोस्तों आप देख लीजिए कितना शांदार लग रहा है हमारा यह कलाकन तो इसे आदे गंटा हम फ्रीज में रख देंगे अगर आपके पास टाइम हो तो एक गंठा भी रख सकते हो इसे फ्रीज में चाहे तो आप इसी तरीके से भी सर्फ कर सकते हो त यह कलाकन होता है उसी तरीके का होता है जिस तरीके का होता है उसी तरीके का मैंने यह बनाया है आप चाहे तो इस तरीके से इसकी पिसिस काट लीजिए और दोस्तों जो मार्केट का कलाकन यह मिस्रिमा होता है एकदम हलका सा जूसीला दानेदार होता है तो उसी तरीके का यह हमारा जूसीला दानेदार बन के तयार हुआ है और दोस्तों लगा है नो आप खुदद देख कितने दानेदार का लेटां को बन Id Babi, मैंने ये बनाई थी तो मेर को कुद during my affair को यकीन हुआ कि अटना जबर्दस ही है हमारी मिठाई बन के तयार हुई है तो आप खुद देखिए दोस्तों कितने शांदार बनाया है हमारे एक कलाकन बिना गेज लाएं उल्ली 10 मिनट में बनके तयार और दोस्तों यह जैसा दिख रहा है ना उतना ही ज्यादा टेस्टी भी है यह नहीं कि यह टेस्टी नहीं है और इसमें ब्रेड का फ्लेवर बिल करें चैनल को सब्सक्राइब करके सपोर्ट जरूर करें और दोस्तों आपके सपोर्ड करने से मुझे बहुत ही मोटिवेशन मिलता है तो प्लीज प्लीज दोस्तों सपोर्ड जरूर किया करें और वीडियो देखने के लिए दिल से धन्यवाद टेक्एर मिलते हैं फिर अग